hello friends, आज मैं आपको कम बजट वाला solar system दिखाने वाला हूँ। फ्रेंड्स, ये Solar Panel और ये solar system मैं कम से कम पाँच महीने से यूज़ कर रहा हूँ। खास करके मुझे गर्मियों के दिनों में इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप ये Solar Panel देख रहे हो, इस Solar Panel का हमने एक अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया था। loom solar की तरफ से 20 वाट का Solar Panel हमें गिफ्ट में आया था और इस Solar Panel पर हमने क्या-क्या चलाया था और इसे इंस्टॉल कैसे किया था, तो इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा। ये है 12 वोल्ट 14 एएच की बैटरी। अगर आपको solar system दिन में यूज़ करना है तो आपको सिर्फ 12 वोल्ट 7 एम्पियर की बैटरी लेनी होगी। 7 एम्पियर की बैटरी 700 रुपये में मिलेगी, 14 एम्पियर की बैटरी 1100 रुपये में मिलेगी। और इस solar system पर इस इन्वर्टर के बोर्ड को हम यूज़ करते थे। ये एक नॉर्मल बोर्ड नहीं है जैसे इलेक्ट्रिसिटी वाला, ये 12 वोल्ट से 220 वोल्ट एसी करंट बनाने में मदद करता है। तो अभी भी मेरे ये इन्वर्टर बहुत काम का है। सबसे पहले तो मैं आपको Solar Panel से बैटरी कैसे चार्ज करना है ये बताऊंगा। बहुत से लोग गलती कर देते हैं Solar Panel से डायरेक्ट बैटरी को चार्ज करके। यहाँ पर मैं जो भी बात बोलूँगा आपको सही से ध्यान रखना होगा। ये Solar Panel एक एम्पियर का है। अभी Solar Panel धूप में नहीं है, 18 वोल्ट आ रहा है और एम्पियर भी इसके बहुत कम होंगे। जब इसे मैं धूप में रखता हूँ तो 21 वोल्ट इसमें से आ रहा है। Solar Panel से जैसे ही कोई एलईडी या फिर कोई भी लोड कनेक्ट करते हो तो अपने आप Solar Panel के वोल्टेज गिर जाते हैं। तो अगर हम 12 वोल्ट 14 एम्पियर की बैटरी को Solar Panel से 20 वाट के Solar Panel से 1 एम्पियर वाले उसे चार्ज करते हैं तो फिर बैटरी अच्छे से चार्ज होगी और बैटरी के लाइफ में कोई दिक्कत नहीं है। इसके जगहों पे आप 7 एम्पियर की बैटरी भी डायरेक्ट 20 वाट के Solar Panel से चार्ज कर सकते हो। मल्टीमीटर में आप देखिएगा एक एक पॉइंट से बैटरी में वोल्टेज बढ़ रहे हैं, यानी कि बैटरी अच्छे से हमारी चार्ज हो रही है। अब अगर इसके जगहों पे 40 वाट का Solar Panel होता तो फिर भी बैटरी चार्ज होती, लेकिन बैटरी बहुत जल्दी ख़राब हो जाती। तो आपको उसके लिए क्या करना होगा मैं आपको वो बताऊंगा। और ये देखिए इन्वर्टर का बोर्ड मैं बहुत ज़्यादा इसे यूज़ करता था। इस पर मैं 60 वाट की सोल्डरिंग आयरन चलाता था और एलईडी बल्ब मैं खाली दिखाने के लिए रखा हूँ। और ख़ास करके इस पर मैं अपना मोबाइल भी चार्ज करता था। और ये देखिए ये है 12 वोल्ट का मोटर, मैंने पंखा बनाया था तो उसे मैं रन करता था। ये जो आप डीसी मोटर देख रहे हो इसे आपको डायरेक्ट बैटरी से नहीं चलाना है। क्यों नहीं चलाना है ये भी बताऊंगा मैं आगे आपको, और मोटर को कैसे चलाना है मैं आपको वो भी बताऊंगा। यहाँ पर आप एक सर्किट बोर्ड देख रहे हो, ये है voltage adjustable buck converter circuit. ये एक बूस्टर सर्किट है, लेकिन इसी में का सेम सर्किट आता है। वहाँ पर दो प्रीसेट होते हैं, आप वोल्टेज को और एम्पियर को भी कंट्रोल करके मोटर को रन कर सकते हो। और एक बात, अगर आपको 40 वाट का Solar Panel लेना है तो इस सर्किट बोर्ड में आप इस दोनों वायर कनेक्ट करके फिर बैटरी को चार्ज करना है। ये एक MPPT solar charge controller भी है। तो सर्किट बोर्ड के फ़ायदे तो बहुत है इसके। सबसे पहले तो आपको मैं इन्वर्टर रन करके दिखाऊंगा खाली Solar Panel से, विदाउट बैटरी।
इन्वर्टर में पावर सप्लाई देने से पहले आपको प्लस और माइनस का ध्यान रखना होगा। इन्वर्टर बोर्ड को मैं डायरेक्ट बैटरी से चलाता था, Solar Panel के दोनों वायर बैटरी में और फिर डायरेक्ट बैटरी से मैं इन्वर्टर चला लेता था, क्योंकि बैटरी भी चार्ज होते रहती थी और हमारा इन्वर्टर बोर्ड भी काम करते रहता था। फ्रेंड्स, अभी ये बल्ब 80% ग्लो कर रहा है, फुल ग्लो नहीं कर रहा है, तो इसीलिए मैं Solar Panel को बैटरी में कनेक्ट करके और फिर डायरेक्ट इससे लोड लेता था। अगर आपके पास यहाँ पर बड़ा Solar Panel है तो फिर आप क्या करोगे, इन्वर्टर को आपको सेफ रखने के लिए चार्ज कंट्रोलर यूज़ करना होगा। आपको चार्ज कंट्रोलर अगर लेना ही है तो आप एक अच्छे क्वालिटी का चार्ज कंट्रोलर आपको लेना होगा। अगर आप सस्ता चार्ज कंट्रोलर लेते हो तो फिर आपका पावर लॉस जो है बहुत ज़्यादा होगा हीट के रूप में। और हाँ, फ़ैन जो है मैं डायरेक्ट Solar Panel से चलाता था। और आपको मैं अब बताऊंगा डायरेक्ट बैटरी से मोटर को क्यों नहीं हमें चलाना है, बल्कि कोई भी 12 वोल्ट की एलईडी या फिर कोई भी अप्लायंस बैटरी से हमें डायरेक्ट नहीं चलाना है। इस बक कन्वर्टर को आपको लेने का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। तो देखिए, अगर आप डायरेक्ट बैटरी से यहाँ पर मोटर को चलाते हो या फिर कोई भी एलईडी को चलाते हो, इसमें का जो आर्मेचर आप देख रहे हो, इसमें जो कॉपर वगैरह वायर है वो बहुत स्पीड में वो सब मोटर जो है और एलईडी जो है बैटरी का पावर जो है कंज्यूम करता है। मोटर भी बहुत जल्दी हीट होकर वो बहुत जल्दी ख़राब होता है और बैटरी से भी बहुत ज़्यादा पावर कंज्यूम करता है, तो फिर बैटरी की लाइफ जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, बैटरी जल्दी ख़राब होती है। और अगर आप डायरेक्ट बैटरी से इस इन्वर्टर के बोर्ड को भी चलाते हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, उसको जितना वोल्टेज लेना है, जितना एम्पियर वो कंज्यूम, जितना आप इन्वर्टर पर लोड डालोगे उस हिसाब से वो बैटरी से एम्पियर कंज्यूम करेगा, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, Solar Panel से भी अगर आपको इन्वर्टर चलाना है 40 वाट के Solar Panel से, फिर भी आपको चार्ज कंट्रोलर लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इस इन्वर्टर से मैं अपना मोबाइल भी चार्ज करता हूँ, बहुत अच्छे से वर्क करता है। फ्रेंड्स, इस Solar Panel के वजह से मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। इस Solar Panel के आगे आपको 4007 नंबर का एक डायोड लगाना होगा, क्योंकि बैटरी का वोल्टेज Solar Panel में ना जाए बल्कि Solar Panel का वोल्टेज बैटरी में आए, ताकि इसकी सेफ्टी बनी रहे। इस Solar Panel की कीमत तेरह सौ रुपये के आसपास है और आपको loom solar पर ढेर सारे सोलर पैनल्स आपको देखने को मिलेंगे। जो भी आपको चाहिए आप वहां पर ढूंढ कर ऑर्डर कर सकते हो। तो इस प्रकार से मैंने अपने solar system बनाया था और बहुत कम कीमत में इसे बनाया था और इसे मैंने बहुत अच्छे तरीके से यूज़ किया। इसमें का कोई भी सिस्टम अभी तक ख़राब नहीं हुआ। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए फिर मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।